Biography By Rohit चैनल पर आपका स्वागत है। आठ अगस्त 2003 में आई ऋतिक रोशन की फिल्म Koi Mil Gaya तो आपने देखी ही होगी, जो मेरी तरह आपकी भी पसंदीदा फिल्म रही होगी। इस फिल्म को जितनी बार भी हम देखते हैं हमें अपने बचपन की याद आ जाती है, क्योंकि यह फिल्म बच्चों की पसंदीदा फिल्म है। फिल्म तो हिट रही, इसके साथ इस फिल्म का एक कैरेक्टर बहुत फेमस हुआ जो जादू के रूप में हमें देखने को मिला। इस फिल्म में आपको magic, action drama, emotional, comedy इन सब का तड़का देखने को मिलेगा। बात करें इस मूवी की कास्टिंग की, तो इस मूवी में हमें नजर आए थे ऋतिक रोशन, प्रीति जिंटा, रेखा, राकेश रोशन, रजत बेदी, प्रेम चोपड़ा, मुकेश ऋषि, Johny लीवर, राजीव वर्मा, आकाश खुराना, छोटे उस्ताद, जादू, हंसिका मोटवानी आदि एक्टर इस मूवी में हमें नजर आए। आइए Koi Mil Gaya movie की कुछ दिलचस्प बातें आपको बताते हैं जो आपने शायद ही सुनी हो। अगर आपने हमारा channel biography by Rohit subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, इस मूवी के पहले तीन अन्य नाम रखे गए थे। पहले इस मूवी का टाइटल नेम कोई आप जैसा, कोई तुमसा नहीं और कैसा जादू किया रखे गए थे। अंत में इस मूवी का नाम Koi Mil Gaya रखा गया था। नंबर दो, इस मूवी में ऋतिक रोशन के पिता के रोल के लिए राकेश रोशन ने सबसे पहले ऋषि कपूर से बात की, लेकिन ऋषि कपूर ने इस रोल को यह कहकर मना कर दिया कि वह ऐसे छोटे रोल नहीं करना चाहते हैं और अंत में यह रोल खुद ऋतिक रोशन के पिताजी राकेश रोशन ने किया। नंबर तीन, इस मूवी में प्रीति जिंटा से पहले निशा के रोल के लिए राकेश रोशन सबसे पहले ऐश्वर्या राय को लेना चाहते थे। हालांकि उन्हें लगा कि उम्र के कारण ऐश्वर्या राय और ऋतिक रोशन की केमिस्ट्री नहीं जचेगी, इसलिए राकेश रोशन ने इस फिल्म में ऐश्वर्या राय को कास्ट नहीं किया। नंबर चार, इसके बाद राकेश रोशन ने इस भूमिका के लिए करीना कपूर से संपर्क किया। ऋतिक रोशन के साथ करीना पहले ही कुछ फिल्मों की शूटिंग कर रही थी, इसलिए उन्होंने इस फिल्म के लिए मना कर दिया और आखिर में इस भूमिका को प्रीति जिंटा ने निभाया। नंबर पाँच, इस फिल्म में जादू का रोल छोटे उस्ताद यानी इंद्रवर्धन पुरोहित ने निभाया था, जो उस टाइम पर बहुत फेमस रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जादू का रोल निभाने वाले छोटे उस्ताद यानी इंद्रवर्धन पुरोहित की मृत्यु 2014 में हो चुकी है। नंबर छः, इस फिल्म में जादू का रोल निभाने वाले इंद्रवर्धन पुरोहित इस फिल्म के बास्केटबॉल मैच के दौरान प्रीति जिंटा के पीछे बैठे रहते हैं। नंबर सात, इस फिल्म में ऋतिक रोशन की साइकिल तोड़ने वाला जो सीन था, वो सीन रियल लाइफ में सच में उनके साथ बचपन में हुआ था। नंबर आठ, इस मूवी में ऋतिक रोशन ने जो चश्मा पहना था, यह वही चश्मा था जो कि इन्होंने कहो ना प्यार मूवी में पहना था। नंबर नौ, राकेश रोशन ने उस समय के प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी के लिए स्पेशल स्क्रीनिंग रखी थी। फिल्म देखने के बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी ने ऋतिक रोशन की और फिल्म की काफ़ी तारीफ़ की। नंबर दस, ऋतिक रोशन ऐसे पहले एक्टर थे जिनको बेस्ट एक्टर और बेस्ट क्रिटिक दोनों का फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। इसके बाद अमिताभ बच्चन को ब्लैक फिल्म के लिए और रणबीर कपूर को रॉकस्टार फिल्म के लिए मिला था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।